इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई का उपयोग करने से पहले अपने डॉक्टर से जरूर पूछें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवाई का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी।
Snigmin B Tablet एक आहार अनुपूरक है जो कोशिका वृद्धि और रखरखाव में मदद करता है। ये शरीर के सामान्य कार्यों को करने, शरीर की कमियों को पूरा करने और कोशिकाओं को टूटने फूटने से बचाने में उपयोगी है। ये शरीर में रक्त उत्पादन को बढ़ावा देने में मदद करता है। चलिए जानते हैं इसके कुछ फायदों के बारे में। एक, अल्फा लिपोइक एसिड शरीर में कोशिका क्षति को रोकता है और विटामिन ई और विटामिन सी जैसे विटामिन के स्तर को भी बहाल करता है। दो, बेनफोटियामाइन विटामिन थायमिन यानी कि बी एक का रिश्तेदार है जो दर्द कम करने और मधुमेह संबंधी जटिलताओं में चिकित्सीय भूमिका निभाता है। तीन, लाल रक्त कोशिकाओं के उत्पादन के लिए आयरन की आवश्यकता होती है और ये हीमोग्लोबिन का भी हिस्सा है और ऑक्सीजन स्थानांतरण में मदद करता है। चार, क्रोमियम रक्त प्रवाह से रक्त शर्करा यानी कि ग्लूकोज को ऊर्जा के रूप में उपयोग करने के लिए कोशिकाओं में ले जाने और वसा, कार्बोहाइड्रेट और प्रोटीन को ऊर्जा में बदलने में मदद करता है। पाँच, मिथाइलकोबालामिन विटामिन बी बारह है जो शरीर को ऊर्जा के लिए वसा और कार्बोहाइड्रेट का उपयोग करने और नया प्रोटीन बनाने में मदद करता है। छह, फोलिक एसिड कोशिकाओं की आनुवंशिक सामग्री यानी कि डीएनए बनाने के लिए एक आवश्यक घटक है और वृद्धि और विकास के लिए महत्वपूर्ण है। सात, मायोइनोसिटोल हार्मोनल असंतुलन को ठीक करता है और समग्र डिम्बग्रंथि समारोह और ओव्यूलेशन में सुधार करता है।
वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को जरूर लाइक करें। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें।